बिग बोस सीजन 14 का अगाउस होने जा रहा है 3 अक्टोबर से यानि कि अब लगभग एक हफ़ते का समय बचा है और फैंस इशो को लेकर काफी एक्साइड़ है इशो से कई बड़े सेलेबिटिस के नाम जुड़े है लेकिन इस अब से ज़ादा चर्चा है जिनकी हो रही है वो है जिया मानिक जो की गोपी वो के नाम से ज़ादा चर्चित हैं उनके बारे में तो फैंस हार एक चीज जानना चाते हैं और ये फैंस का हग भी है क्योंकि फैंस के प्यार और सुपोर्ड की वज़ा से ही ये सितारे बिद्गमोस के घर में survive करते हैं और उनका कרर एक अलग उछाल पाता है अब ऐसे में फैन से जानना ही शाहेंगे कि उनके ये फेवरिट सितारे सिलेबिटीज क्या करते हैं और क्या कर रहे हैं तो मैं हूँ आपके साथ आपके दोस्त वरशाली गो क्या और चली जानते हैं जी आमानिक के बारे में कुछ खास बाते वो दरसल है गुच्छात से, गुच्छाती फैमिली से बिलॉंग करती है और वो बिलॉंग करती है एहमदाबाद से तो जी अमाने के अगर बर्द के बात की जाए तो उनका बर्द आता है 19 February को और उनका जनम हुआ था 1986 में तो हाल सिलाल उनकी एज है 34 बात की जाए उनके करियर की तो उन्होंने अपने फिल्मी करियर के शिर्वाद की थी एक फिल्म से और फिल्म का नाम था ना घटे ना घटे इस फिल्म से भी उन्होंने काफी अच्छी पप्लारिटी हासल की थी और उसके बाद उन्होंने साल 2010 में अपने करियर के साथनी बना साथिया में उनके भोली भाली और एकदम मासूम बहु के किरदार ये सभी का दिल जीता फिर जलक दिकला जैसे बाहर आने के बाद उन्होंने सब टीवी के शो जीनी और जूजू में जीनी का किरदार ने भाया जोके इक बार फिर से उनके गोपी बहु वाली के दार से गदम अलग और हटके था बिलकुल चलबला काफी नौटी सा इसके बाद इस शो को भी उन्होंने अलविदा कह दिया कैमियो रोल किये और इवन लासली उन्हें देखा गया था जी टीवी के शो मन मोहीनी में जहाँ पर उन्होंने एक नेगटिव किर्दार ने भाया था बात की जाए उनकी लव लाइफ की तो वो डेट कर रही है निशान सिंग मलकारी को निशान चिन मलकानी काफी फेमस एक्टर है, बूवीज में काम किया है और टीवी में भी वो काफी सालों से एक्टिव है अभी उनको लासली देखा गया था जी टीवी के शोव गुड़न तुमसे ना हो पाएगा अक्षर जिंदल के किरदार में और अब उनके करदार की हो गई है मोत और उनकी बेटी यानि चोटी गुड़न शुप को आगे कंचिरिव कर रही है आपका क्या कहना है, क्या है आपके विचार हमारे साथ जरूर शेय कीजेगा वीडियो पुसंद आई तो से लाइक और शेय भी कीजेगा और बागे सभी अपडेट के लिए चानल के साथ बनी रही, धन्यवाद